इन दिनों बच्चों के हाथ में Mobile Phone आसानी से देखे जा सकते हैं ना। एक तरह से बच्चों को Mobile Phone की लत लग चुकी है। कई बच्चे तो वॉशरूम से लेकर खाना खाने तक फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं। अब इसका असर बच्चों की मेंटल और फिजिकल वेलबींग पर भी देखने को मिल रहा है। यही वजह है कि कई देश अपने बच्चों को Mobile Phone की लत से बचाने के लिए बड़े फैसले कर रहे हैं। ये लत Social Media की है, जहां पर बच्चे रील्स को स्क्रॉल करते रहते हैं। बहुत खतरनाक तरीके से इसका असर बच्चों के ऊपर पड़ रहा है। और इसी कड़ी में अब ऑस्ट्रेलिया ने भी बड़ा कदम उठाने का फैसला लिया है। पी एम एंथनी ने कहा है कि Social Media के एक्सेस को रोकने के लिए उनकी सरकार एक इंपॉर्टेंट कदम उठाने का फैसला ले रही है। सरकार सोलह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए Social Media पर बैन लगाने के लिए कानून लेकर आएगी। ये फैसला वर्ल्ड लीडिंग होगा, यानी पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल होगा। अब रिपोर्ट्स ये दावा कर रही हैं कि ऑस्ट्रेलियाई पी एम ने ये खुद कहा है कि Social Media हमारे बच्चों को खराब कर रहा है, ये मेरे लिए फैसला लेने का समय है। हालांकि प्रस्ताव के मुताबिक कम उम्र के बच्चे Social Media पर अकाउंट ही नहीं बना पाएंगे, क्योंकि टेक कंपनीज ने बच्चों की सुरक्षा को ही नजरअंदाज कर रखा है। इसलिए अब Social Media कंपनीज को यह खुद इंश्योर करना होगा कि सोलह साल से कम उम्र के बच्चे प्लेटफॉर्म का यूज ना कर सकें, और अगर वो ऐसा करते हैं तो जुर्माना भी टेक कंपनीज को भरना पड़ सकता है। ये नया कानून बेहद कड़ा होने वाला है, जिसमें पेरेंटल कंसेंट जैसी कोई चीज ही नहीं शामिल की जाएगी। कानून पास होने के बारह महीने के बाद लागू होगा। जो समय जो समय और उम्र को लेकर खबर आ रही है उसके मुताबिक एक्स, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक कहीं पर भी बच्चे अपना अकाउंट नहीं बना पाएंगे। और Social Media प्लेटफॉर्म्स को ही यह तय करना होगा कि सोलह साल से कम उम्र के बच्चों को इसके यूज से कैसे दूर रखा जाए। अमेरिका में पहले से तेरह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए इसी तरह से प्रतिबंध है, जबकि फ्रांस ने हाल ही में पंद्रह साल की आयु सीमा लागू की है। लेकिन जाते जाते एक सवाल, भारत में कब होगा? जब Social Media बच्चों के लिए इतना खतरनाक है तो भारत इस पर कब नकेल कसेगा?